अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से mutton ke chatkara kabab. बहुत ही लजीज लगते हैं और हरी चटनी के साथ तो यम लगते हैं, बहुत ही मज़ा आएगा आपको बनाकर भी और खाकर भी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है तकरीबन आधा किलो mutton के पीसेस हैं, इसकी चर्बी निकाल ली है, दो तीन पानी से धो के नतानने मैंने दस पंद्रह मिनट के लिए साइड पर रख दिया था। इसे कम्प्लीटली ड्राई आउट कर लीजिए mutton की इसको पीसेस को, और जब कम्प्लीटली ड्राई हो चाहे तो आप किचन टॉवल से भी इसे पोंछ सकते हैं। तो Chopper के अंदर डाल दीजिए तीन ब्रेड को, इसी तरीके से हाथों की मदद से तोड़कर डाल दीजिए और बहुत अच्छा ब्लेंड कर लीजिए दोनों को। तब तक ब्लेंड कीजिए जब अच्छे से ये कीमा ना बन जाए। अब जब हो जाए ऐसा ब्लेंड हो जाए बहुत अच्छे से, तो इसे एक पातर में निकाल लीजिए या थाली में निकाल लीजिए। अब नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, मैं एक छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ। यूजुअली मैं क्या करती हूँ, दो से तीन छोटे चाय के चम्मच साबुत धनिया जो आता है ना, जिसे हम दरदरा भून कर दरदरा पीस कर रखते हैं, मैं यूजुअली रखती हूँ, बट इस बार मेरा खत्म हो गया तो मैं यहाँ पर उस डालने के बजाय, वो चीज़ डालने के बजाय दो छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर डाली हूँ। आप चाहें तो धनिया पाउडर डालें या दो से तीन छोटे चाय के चम्मच साबुत धनिया जो दरदरा पिसा हुआ आता है वो डाल दें। पौना छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डाल दीजिए। वन फोर्थ यानी कि पाव छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर भी डाल दीजिए और आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर डाल दीजिए। अब यहाँ पर मैंने दो तीन हरी मिर्चियों को बारीक काट कर रखा है, वो मैं डाल देती हूँ। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दीजिए। आप चाहें तो एक छोटा चाय का चम्मच भी चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक मीडियम साइज की प्याज बारीक कटी हुई, इसे मैं हल्का हाथों से निचोड़ लेती हूँ क्योंकि पानी नहीं जाना चाहिए इसके अंदर। तो जब अच्छे से निचोड़ लें तो इसे डाल दीजिए प्याज को भी। और अभी सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए, तकरीबन चार पाँच मिनट तक मिक्स कीजिएगा, सो that सारा मसाला हमें पूरा कीमे में अच्छे से मसाला मिले। नहीं तो पता चला एक जगह मसाला है दूसरी जगह नहीं होगा। तो तीन चार मिनट मसलने के बाद आप चाहें तो फ्राइंग वहीं से ही शुरू कर सकते हैं, बट मैंने दो तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। तो अब मैंने निकाल लिया है। तेल से हाथों को ग्रीस कीजिए, छोटा सा पोर्शन लीजिए कीमे का, बॉल बनाइए और चपटा करते जाएं और इसे साइड पर रखते जाएं। तो ये छोटी छोटी टिक्कीज बनाते हैं ना अपन, बस वैसे ही बना बनाकर साइड पर रख दें। ये देखिए मैंने सारी बना ली है। अब हम फ्राइंग कर लेते हैं। फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए और तेल जब अच्छा गर्म हो जाए तो सबसे पहले तो मीडियम आंच कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो हमारी कबाबें हैं ये सारी एक एक करके लगाते जाएं। अच्छा, कबाबें आप है ना एक साथ बहुत ज़्यादा मत डाल दीजिए, जितना आपका पैन में समा पाए उतनी डालिएगा और इसे ना एक मिनट तक पकने दीजिए। जब एक मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और पलटने के बाद स्लो करके तकरीबन दस से ग्यारह मिनट उलट पलट करते हुए इन्हें फ्राई कर लें।
दस ग्यारह मिनट में तो आराम से ये कीमा पक जाएगा, कोई वांदा नहीं, फिक्र मत कीजिए, ग्यारह मिनट के अंदर तो टोटली पक जाएगा। इसी तरीके से पहले इसे निकाल के नितार कर साइड पर रख दीजिए, टिश्यू पेपर के ऊपर रखने की ज़रूरत नहीं है, प्लेट में निकाल लीजिए और इसी तरीके से दूसरा बैच भी फ्राई कर लें। चलिए मैंने बैचेस में फ्राई कर लिया और दोनों ओर से कितनी खूबसूरत कलर भी आया है और बराबर से पक भी चुकी है। तो ये देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया से हमारे कबाब बन चुके हैं। बाय दिस टाइम मेरे तो कबाब दो तीन खवा भी चुके हैं, जल्दी जल्दी मैं इसका आगे का मसाला बना लूँ। अच्छा, मैंने कढ़ाई ली, आप वही फ्राई पैन ले सकते हैं और ये सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताती जा रही हूँ, आगे मैं ये डालूंगी। अब मैं कढ़ाई ली हूँ, आप फ्राई पैन ले सकते हैं। कढ़ाई को अच्छा गर्म कर लीजिए, इसमें वही तेल डालिए जिससे आप फ्राई किए थे, तेल वही डाला मैंने, और एक दो टेबलस्पून जितना मक्खन डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट आंच पर है। यहाँ दो बड़ी साइज़ की प्याज को मैंने ऐसे पहिए के शेप में काटा है और इसमें डाल दीजिए। आप चाहे, अब मैंने मीडियम आंच कर दिया, आप चाहें तो फास्ट या मीडियम आंच पर इसे सॉर्ट कर लीजिए। मैंने मीडियम रखा है। तकरीबन दो मिनट हो जाए सॉर्ट करके प्याज को, तो यहाँ पर बारीक इसी तरीके से पहिए की शेप में कटा हुआ टमाटर है वो भी डाल दीजिए। एक ही मीडियम साइज का था वही डाल रही हूँ मैं, एक मीडियम साइज का टमाटर। और तीन चार हरी मिर्चियों को मैं स्लिट मारकर डाल रही हूँ। अच्छा, मैं चार डाल रही हूँ क्योंकि मैंने हरी मिर्चियाँ है ना उसमें कम ही डाली है कबाबों में। अब इसे भी डालकर टमाटर और हरी मिर्चियों को तकरीबन दो तीन मिनट तक फ्राई करें। अब जब दो तीन मिनट फ्राई हो जाए, चूल्हा मीडियम पर ही था, अब इसमें डाल दीजिए। अब मैं चूल्हा सबसे पहले तो स्लो कर देती हूँ। इसमें डाल दीजिए आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच चाट मसाला और आधा छोटे चाय का चम्मच आमचूर का पाउडर। नमक डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि चाट मसाला और आमचूर में नमक है। अभी जो कबाब हमने साइड पर रखी है ये सारी डाल दीजिए। चूल्हा चाहे तो मीडियम कर सकते हैं, मैंने मीडियम किया है। और इसे बहुत अच्छे से टॉस कर ले, बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एक डेढ़ मिनट तक इसे टॉस करके पका लीजिए। खूब सारी बारीक कटी हुई kothmir डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पुदीना डाल दीजिए। और हाँ, आधे नींबू का रस डालना मत भूलना, बहुत ही मजा आएगा, चटपटा सा लगेगा आपको क्योंकि चटाकेदार chatkara kabab है हमारी मटन वाली। चलिए तकरीबन एक डेढ़ मिनट हो गया है और मिक्स मैंने फिर से बहुत अच्छे से कर लिया। चूल्हे को कर देती हूँ मैं बंद। अब इसे गर्मा गर्म एक प्लेट में निकालें और सर्व करें। लेकिन जब आप ये खाओगे ना, खाते रह जाओगे इंशाल्लाह, इतनी लजीज बनती है माशाल्लाह, उंगलियां चाटते रह जाओगे। थोड़ी सी मैं kothmir यानी कि हरा धनिया डालकर इसे सर्व करती हूँ। नींबू साइड पर रखा है, जिसे निचोड़ कर खाना है वो खा सकता है। अच्छा, ये जो हरी चटनी है मैंने बनाई है इसके साथ, वैसे तो ज़रूरत भी नहीं लगती है बट तब भी मैंने बना ली है, बहुत ही मज़ेदार उससे भी लगी। तो हरी चटनी का लिंक चाहिए, रेसिपी चाहिए, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। ये रेसिपी में हरी मिर्च और जो sukhi lal mirch का जो मैंने चिली फ्लेक्स डाला है, वो सारा जो स्पाइस है इस रेसिपी में अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। इसी तरीके से मैंने काफ़ी सारी mutton की recipes मेरे चैनल पर बनाकर अपलोड किए, सारे प्लेलिस्ट ही पूरा डिस्क्रिप्शन के अंदर आप चेक कर लीजिएगा। bakra eid special recipes भी कह सकते हैं आप इसे, प्लेलिस्ट सारा डिस्क्रिप्शन के अंदर है।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो की लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।